चार कदम OCD भगाने के, four step to stop OCD. OCD को रोकने के लिए चार कदम कौन से हैं? पिछले वीडियो में हमने एक कदम की बात की, चार कदम हैं। पहला है रीलेबल करना, दूसरा है री एट्रीब्यूट करना, तीसरा है री फोकस करना और चौथा है रीवैल्यू करना। तो पहला रीलेबल करना, जो OCD थॉट्स हैं उनको it is my OCD not me relabel कर देना है। तो आज के इस वीडियो में दूसरे कदम की हम बात करेंगे, री एट्रीब्यूट की। हेलो नमस्कार, मैं Mr. Psycho Guru Rajender Jodhpuria आज की इस अद्भुत साइको एजुकेशनल वीडियो में आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। ऑनलाइन साइको therapy और काउंसलिंग से इलाज मानसिक परेशानियों का बिल्कुल आसान और सस्ता होता ही जा रहा है। आज का वीडियो भी ऑनलाइन मेंटल हेल्थ के तहत आप तक पहुंच रहा है। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे दूसरे कदम की, री एट्रीब्यूट करना। Why don't those bothersome thoughts, urge and behaviour go away? क्यों ये जो मुझे परेशान करने वाले विचार हैं, अर्ज हैं और जो व्यवहार है वो जाता नहीं है, क्यों नहीं जाता है? तो दूसरे कदम के अंदर ये सवाल उठता है कि क्यों नहीं जाता है जो मुझे ये परेशान करता है विचार और जो अर्ज परेशान करती है और जो व्यवहार परेशान करता है वो they bothering me, why do they bothering me, क्यों मुझे ये परेशान करती है?
Why do जाता
जो चीज़ें हैं, जो OCD वाली चीज़ें हैं, क्यों मुझे परेशान कर रही हैं? ये सवाल दूसरे कदम में। What should attribute them to, what should attribute them to, इनके लिए मैं क्या करूं, क्या करना मुझे होगा? तो यही सवाल जब उठते हैं तो इनका जवाब यही है कि ये मेरे ब्रेन का अंदर का फंक्शन है। पहले कदम में ये था कि this is my OCD not me. दूसरे कदम में यही है कि जो सवाल ये मन में उठता है, क्यों मुझे ये व्यवहार और ये विचार परेशान करते हैं, क्यों मुझे ये परेशान कर रहे हैं, क्यों जाते नहीं हैं, तो इसमें कहना यही है क्योंकि ये मेरे ब्रेन का अंदर से सर्किट लूज हो गया है। जैसे कहा जाता है ना कि कोई केमिकल लोचा हो गया है, तो कहना यही है कि मेरे ब्रेन का ये सर्किट हो गया है। जैसे शॉर्ट सर्किट होता है कि ब्रेन के अंदर कोई ना कोई दिक्कत आ गई है, इस वजह से ऐसे होता है। जैसे कार अच्छे से चलती नहीं है क्योंकि गियर उसका जब फंस जाता है, तो यही कहना है कि मेरे माइंड का गियर फंस चुका है, बस तभी ये विचार मुझे बोदर कर रहे हैं, तभी ये भावना, तभी ये बिहेवियर मुझे परेशान कर रहा है। OCD वाला कहना यही है कि ये मेरे ब्रेन का अंदर का मसला हो गया है, सर्किट खराब हो चुके हैं। जैसे कार का गियर फंस चुका है तो ऐसे माइंड का गियर अटक चुका है, तो इसको मुझे निकालना है। तो री एट्रीब्यूट करना है इन थॉट्स को, इन अर्ज को। जैसे फॉल्स अलार्म बजती है तो यही कहना है कि ये मेरे माइंड की फॉल्स अलार्म है जो कि ब्रेन के अंदर सर्किट के कारण हो रही है। इनका जवाब ये देना है। सवाल यही उठता है कि क्यों मुझे ये परेशान कर रहे हैं। जवाब यही है कि ये मेरे ब्रेन का मसला है और मुझे इसको ठीक करना है। जैसे ब्रेन को जिस हिसाब से ट्रेंड किया जाता है वो काम वही करता है। एक घटना आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। एक ऐसा था कि एक पिंजरे के अंदर पांच बंदर रखे गए, पांच बंदर रखे गए और उसके ऊपर एक केला लटका दिया गया। बंदर जैसे ही एक वहाँ पर कोई रखा गया था जिसके ऊपर चढ़ करके बंदर उस केले को उतार सकते हैं। जैसे ही बंदर उस केले को उतारने जाते तो उनके ऊपर तेज़ ठंडे पानी की बौछारें की जाती, तेज़ ठंडे पानी की बौछारें होती। बंदर तो बंदर होते हैं, टिकते कहाँ हैं। वो जैसे ही ऊपर चढ़ते उसके और केले को लपकने की कोशिश करते, पानी की ठंडी बौछारें, तो धीरे धीरे बंदरों ने उसके ऊपर चढ़ना और केले को प्राप्त करना छोड़ दिया कि ये अब बस की बात नहीं है पानी से बचने के लिए, क्योंकि वो वैसे ट्रेंड हो गए थे। फिर क्या हुआ कि एक बंदर को निकाल दिया गया। फिर क्या हुआ, नए नया बंदर आया, उसे पता नहीं था कुछ भी। वो क्या करता, वो जैसे ही ऊपर चढ़ता उसके ऊपर भी पानी की बौछारें आई, क्योंकि बाकी के चार बंदर थे वो तो आराम से बैठे थे, उन्हें पता लग गया था कि इसके साथ वही होना है, तो वो बंदर भी नीचे आके उन जैसा ही हो गया। फिर क्या हुआ कि अगले दो बंदरों को निकाल दिया गया, दो बंदर नए आए, नए आए उनको बिल्कुल पता नहीं था। अब क्या हुआ कि जैसे ही वो बंदर ऊपर चढ़ते, केले को लपकने की कोशिश करते, बाकी जो तीन बंदर थे उनको नीचे खींच लेते। अब पानी की बौछारें उसके ऊपर नहीं हुई थी जो दो नए आए थे, लेकिन वो ऊपर ही नहीं चढ़ने देते थे, बाकी के तीन बंदर उन्हें नीचे खींच लाते थे, उन्हें ऊपर नहीं जाने देते थे। तो जो दो नए बंदर थे उन्होंने ये सीख लिया, वो ट्रेंड हो गए कि ऊपर चढ़ना मतलब नीचे खींचना। तो धीरे धीरे करके जो पुराने बंदर थे सबको बाहर निकाल दिया गया जिनके ऊपर पानी की बौछारें पड़ी थी। अब बंदर वही थे जिनके ऊपर बिना पानी की, कोई भी नया बंदर आता सारे उसे नीचे खींच लेते। अब उनको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, वो ट्रेंड हो चुके हैं। इसी प्रकार माइंड भी ट्रेंड हो जाता है OCD के लिए, इसलिए वो विचार परेशान कर रहे हैं, इसलिए जो भावनाएं परेशान कर रही हैं, क्योंकि उनकी ट्रेनिंग वैसी हुई है, वैसा ही हमने ट्रेंड किया है। तो माइंड की प्रोग्रामिंग को हमने बदलना है, री एट्रीब्यूट करना है। तो इस बंदर वाली कहानी से आप क्या समझें कि जैसा हम ट्रेंड करेंगे, जैसा हमें बिहेवियर कर रहे हैं उसके ऊपर हमें रेनफोर्स किया जाएगा, या तो रिवार्ड रिवार्ड मिलेगा, वो व्यवहार हमारा बढ़ जाता है, और जिस व्यवहार के ऊपर पनिशमेंट मिलती है वो व्यवहार कम हो जाता है। तो यही रिवार्ड और पनिशमेंट की थ्योरी काम करती है OCD के अंदर। बचपन से लेकर आज तक जो उनकी ट्रेनिंग हुई है, जो रिवार्ड और पनिशमेंट OCD वाले बिहेवियर को मिला है, उसी का परिणाम OCD है। तो उनको री एट्रीब्यूट करना है, उनको कहना है कि ये मेरे ब्रेन में प्रोग्रामिंग के कारण हो रहा है, कि मेरी प्रोग्रामिंग ऐसी हो चुकी है, बचपन से आज तक मेरी ट्रेनिंग इसी की हुई है, इसलिए मेरा ये व्यवहार है, इसलिए मैं ऐसा करता हूँ। OCD वाला जो भी कार्य करता हूँ मेरी ट्रेनिंग के कारण कर रहा हूँ।
पूरी तरह से री एट्रीब्यूट कर देना है कि ये मेरे ब्रेन के अंदर पाथवे बन चुके हैं, न्यूरल पाथवे बार बार हैबिट में बदल चुकी है। प्रोग्रामिंग बार बार करते रहें तो वो हैबिट बन जाती है। तो ये मेरी माइंड की एक हैबिट बन चुकी है, OCD मेरी आदत में आ चुका है। और जैसे कार के अंदर गियर फंसता है तो मेरी ये आदत के कारण ऐसा हो रहा है, मुझे अपनी आदत को बदलना है, आदत को चेंज करना है। आदत को कैसे चेंज करना है वो अगले स्टेप में हम जानेंगे। कैसे हमने इस प्रोग्रामिंग को बदलना है, कैसे नई प्रोग्रामिंग इंस्टॉल करनी है, उसके लिए हम नेक्स्ट स्टेप में जानते हैं। आपने दो कदम जान लिए, पहला है रीलेबल करना, it is my OCD not me. दूसरा कदम है ब्रेन लॉक रीएट्रीब्यूट करना कि हमारी ये प्रोग्रामिंग के कारण ऐसा हो रहा है, ट्रेनिंग ऐसी हुई है, ये ब्रेन के अंदर का हमारा सर्किट बन चुका है और गियर जो कार के अंदर फंसता है वैसे गियर फंस चुका है, तो ये रीएट्रीब्यूट करना है। ये है दूसरा कदम OCD रिकवर करने का। आपको ये दो कदम कहाँ तक समझ में आए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इसके विषय में अगर आप और डिटेल वीडियो चाहते हैं तो मैं और डिटेल वीडियो भी बना दूंगा। आपने इन वीडियोज़ के लिए इतना बहुमूल्य समय निकाला, इसके लिए मैं Mr. Psycho Guru और मेरे साथ साथ पूरी टीम जिसमें बहुत सारे काउंसलर हैं, डॉक्टर हैं, आप किसी से भी बात कर सकते हैं, किसी से भी काउंसलिंग ले सकते हैं। उन सभी के साथ मैं आपका तहे दिल से आभारी हूँ।